देखो, जैसे ये लिखा है इफ़ेक्ट ऑफ़ नॉन रजिस्ट्रेशन, तो ये इसके इफेक्ट्स हैं, लेकिन जहाँ पे भी मैं एक्सेप्शन बोलूँगी तो इन सारी सिचुएशन को अपोजिट कर देना। ऐसी सिचुएशन का आना जहाँ पे ये वाली सारी चीजें अब वैलिड नहीं रहेंगी, वो हो जाएगा एक्सेप्शन, मतलब उसका अपोजिट। तो कुछ सिचुएशंस कौन सी रहेंगी वो अपन अभी स्टडी करेंगे। एक्सेप्शन का मतलब समझ में आया?
Yes ma'am.
सबको क्लियर है?
मैम एक बार फिर से बता सकती है मैम?
हाँ बेटा देखो, एक्सेप्शन का मतलब लॉ में क्या होता है, हमने जो भी कंडीशन स्टडी की, ये जितनी भी सपोज हम मैं क्या पढ़ रहे थे अपन, इफेक्ट्स ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन, ये तीन पॉइंट्स है ना। तो इसमें मैंने क्या बताया कि सिविल सूट नहीं कर सकते हैं, आप क्लेम नहीं मांग सकते हैं, आप थर्ड पार्टी के अगेंस्ट केस नहीं कर सकते हैं, ठीक। तो ये इसके इफेक्ट्स थे। लेकिन जहाँ पे भी मैं एक्सेप्शन लगाऊँगी तो जो अबव, जो ऊपर वाले पॉइंट्स है वो पूरे अपोजिट हो जाएँगे किसी सिचुएशंस में। तो कौन सी ऐसी सिचुएशंस होंगी कि जो ऊपर हमने स्टडी किया वो वैलिड ही नहीं रहेगा। वैसे ये है वैलिड, बट कुछ ऐसी कंडीशंस या सिचुएशंस का आना जहाँ पे ये वाला वैलिड नहीं होगा, तो उसको बोलेंगे एक्सेप्शन। एक्सेप्शन का मतलब होता है जस्ट उसका अपोजिट करना, या वो जो सिचुएशंस हैं वो अब वैलिड नहीं है कुछ केसेस में। आया समझ में अब?
Yes ma'am.
है ना। अब देखो कौन से सिचुएशंस हैं जहाँ पे इफेक्ट ऑफ नॉन रजिस्ट्रेशन का कोई असर नहीं पड़ेगा। पहला पॉइंट देखो, जो तीसरी पार्टीज हैं, थर्ड पार्टीज, वो तो केस कर सकती है ना, ये नहीं कर सकता है। यहाँ पे देखो, no civil suit by the firm against third parties. हम रजिस्टर नहीं है इसलिए हम थर्ड पार्टी को नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर थर्ड पार्टी रजिस्टर है वो तो केस कर सकती है ना। Third party may sue the firm और एनी ऑफ इट्स पार्टनर्स। आया समझ में?
Yes ma'am.
Next देखो, द फर्म, जो अपनी फर्म है, अगर सौ रुपए से कम का, देखो अगर हमको किसी के ऊपर केस करना है और हमको रिकवरी अमाउंट सौ रुपए से कम है तो अपन कर सकते हैं सिविल सूट। बोलोगे क्या मतलब मैडम सिविल सूट के लिए सौ रुपए, उतना तो क्या बोलते हैं पेपर वर्क में ही चले जाएगा। होता है कि नहीं? बोलोगे कि नहीं बोलोगे बताओ। तो अगर आपका अमाउंट सौ रुपए से कम तक का है तो आप सिविल सूट कर सकते हो। यहाँ पे देखो रिकवरी केस जो लिखा है मैंने अबव में, सिविल सूट नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपका अमाउंट का क्लेम सौ रुपए से कम तक का है तो आप कर सकते हो। बताओ।
अगर हम फर्म को बंद करना चाहते हैं, डिसॉल्व करना चाहते हैं, खत्म, तो हम फाइल सूट कर सकते हैं। The firm may sue for the dissolution. The firm may sue for the dissolution, या फिर ऐसी फर्म जो डिसॉल्व हो चुकी है उसके अकाउंट्स के लिए, अकाउंट्स मतलब खाते बही वगैरह होते हैं ना, और the accounts of a dissolved firm. Next देखो इसमें जो ऑफिशियल असाइनी होते हैं, ऑफिशियल असाइनी देखो कैसे होंगे, देखो मतलब जो रिसीवर होंगे कोर्ट की तरफ से, ऑफिशियल मतलब गवर्नमेंट से, है ना। अगर आपका फर्म डिसॉल्व हो रहा है, फर्म डिसॉल्व कब होता है? जब पार्टनर्स पूरे के पूरे इंसॉल्वेंट हो जाते हैं। इंसॉल्वेंट समझते हो, दिवालिया निकल जाता है उनका, उनके पास अमाउंट नहीं है बिजनेस करने के लिए, पूरा बिजनेस उनका डूब रहा है, सब लॉस में चल रहा है, तो ऐसी सिचुएशन को बोलते हैं इंसॉल्वेंसी, की पार्टनर का दिवालिया निकलना। और ऐसी सिचुएशन में क्या हो जाता है, फर्म को डिसॉल्व करना पड़ता है। आ रहा है समझ में क्या बोली मैं, बताओ?
Yes ma'am.
तो जो ऑफिशियल असाइनी होगा उस टाइम पे, जैसे अगर इंसॉल्वेंट हो गए हैं पार्टनर्स, तो कोई भी एक पार्टनर कोर्ट में एप्लीकेशन दे सकता है फर्म को डिसॉल्व करने की, क्योंकि एक के लॉस की वजह से सबको लॉस झेलना पड़ता है, या तो उस पार्टनर को हटाना पड़ता है या फिर फर्म डिसॉल्व ही हो जाती है पूरी। तो जो ऑफिशियल असाइनी होते हैं वो हमेशा कौन होता है, कोर्ट होता है। तो उसके पास ऐसी सिचुएशन में पावर आ जाएगी to realise the property of an insolvent partner. एक second, to realise the property of an insolvent partner, उसकी प्रॉपर्टी को बेच के उससे जो भी पैसा मिलता है वो फर्म को देगी, क्योंकि फर्म को लॉस हो रहा है, या डेटर्स होते हैं जो देनदार होते हैं जिनको अपने को पैसे देने रहते हैं, सॉरी देनदार नहीं, हाँ देनदार हैं जिनको अपने को पैसे वगैरह देने हैं, तो हम उसकी प्रॉपर्टी को बेच के उसके पैसे से हम अपना, अ, कोर्ट क्या कर सकती है, उनके पैसे को चुका सकती है। अभी वो केस देखा था नीरव मोदी का, कहाँ है नीरव मोदी, सुना है हाईलाइट्स पे अभी, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटीज पढ़ी है इंडिया की? देखो एक वर्ड लिख रही हूँ। एक्स्ट्राडिशन क्या है बताओ? सुना है वर्ड? अच्छा नीरव मोदी सुना है? PNB bank fraud
Yes ma'am.
क्या है ये? क्या केस क्या है? बस बताओ। सिंपल सिंपल एक दो वर्ड्स में बताओ सब।
मैम ब्लैक मनी का करप्शन है कुछ।
आ, कौन बोला? नहीं अच्छा।
मैम नम्रता।
करप्शन है बट ब्लैक मनी नहीं है। कुछ और बोलो। आयुषी?
मैम फ्यूजिटिव है पूरा लोन लेके चले गया।
हाँ लेके चले गया फ्यूजिटिव है लेकिन एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी क्या होगी? आस्था आयुषी देखो इसने जो फ्रॉड किया तो गवर्नमेंट ने क्या किया? न्यूज़ में सुना था इसकी प्रॉपर्टी को सील कर दिया था। सुना था?
Yes ma'am.
Property को सील किया कुछ एक न्यूज़ में दिखा रहा था कि एक बंगलो था हंड्रेड करोड़ का उसको पूरा डिमोलिश कर दिया और प्रॉपर्टी अपने अंडर कर दी। है ना? तो ऐसी आ, कुछ सिचुएशंस होती हैं जब गवर्नमेंट के पास राइट होता है उनकी प्रॉपर्टी को जब्त कर ले और उसी को बेच के जिसने जिसने जिनके पैसे खाए उनके पैसे उनको लौटाए। आ रहा है समझ में? तो रिसीवर या कोर्ट के पास पावर होता है कि वो प्रॉपर्टी को रियलाइज़ कर सके इसमें इंसॉल्वेंट पार्टनर के लिए। आगे देखो फिफ्थ पॉइंट इसमें, अगर फर्म रजिस्टर्ड नहीं है लेकिन उस फर्म का ट्रेडमार्क है ना, उस फर्म का कॉपीराइट, उस उनके पेटेंट्स का अगर कोई गलत यूज़ कर रहा है तो वो केस फ़ाइल कर सकती है। फर्म भले ही रजिस्टर्ड नहीं हो लेकिन कोई और उनका गलत यूज़ कर रहा है ट्रेडमार्क का, कॉपीराइट का, पेटेंट्स का, तो जो रॉन्गफुली यूज़ कर रही है कोई भी थर्ड पार्टी, तब ऐसी सिचुएशन में वो उनके ऊपर केस कर सकती है। जैसे ये वाला केस देखो, ये वाला first, no civil suit by the firm against third parties, है ना, लेकिन अगर वो इनका गलत यूज़ कर रहे हैं तो वो इस थर्ड पार्टी के अगेंस्ट केस कर सकती हैं। नेक्स्ट देखो, इसमें जो राइट्स हैं पार्टनर्स के, जो राइट्स हैं पार्टनर्स के, वो किसी भी कीमत पे अफेक्टेड नहीं होंगे। Rights of partners are not affected non registration.
उनके राइट्स रहेंगे आपस में, ठीक, क्योंकि उन्होंने पार्टनरशिप डीड साइन की है तो उनके जो भी राइट्स हैं, ऐसे नहीं कि उनके राइट्स को कोई खत्म कर रहा है या जो भी, ऐसे नहीं कि कोई उनके ऊपर क्या बोलते हैं एक्स्ट्रा प्रेशर लगा रहे हैं मनी का, ये सब नहीं रहेगा। नेक्स्ट देखो, अगर कोई पार्टनर, एनी पार्टनर कुछ मिसकंडक्ट करता है, मिसकंडक्ट करता है, ठीक है, तो उस मिसकंडक्ट की वजह से जो भी डैमेजेस आएँगे तो उसके अगेंस्ट केस हो सकता है, तो फर्म फाइल करेगी, सॉरी कोई सिंगल पार्टनर नहीं करेगा, पूरी की पूरी फर्म उसके ऊपर क्या करेगी, केस फाइल करेगी। फर्म में फाइल अ सूट उस पार्टनर के अगेंस्ट, एनी पार्टनर्स मिसकंडक्ट जिसकी वजह से डैमेजेस हो रहे हैं। नेक्स्ट इसमें देखो आर्बिट्रेशन क्लॉज मैंने कल बताया था, क्या बताया था बताओ, क्या होता है आर्बिट्रेशन क्लॉज, किसके लिए होता है, डिस्प्यूट्स की वजह से होता है, डिस्प्यूट्स विद इन पार्टनर्स। अगर पार्टनर्स का आपस में डिस्प्यूट है तो ये लोग सूट फाइल कर सकते हैं। आ रहा है समझ में कंडीशंस और सिचुएशंस, बताओ, कोई डाउट है तो पूछो। Rights and liabilities of minor partner in a registered firm under Partnership Act. अब देखो कुछ वर्ड्स बता रही हूँ, terms. Section 11 of Partnership Act क्या बोलता है, देखो सेक्शन 11 ऑफ पार्टनरशिप एक्ट ये बोलता है जो माइनर एग्रीमेंट है, जो माइनर एग्रीमेंट है वो क्या होता है, वॉइड होता है। क्या होता है, वॉइड। वॉइड का मीनिंग पता है आपको, नल। शुद्ध हिंदी में अगर मैं बोलूं तो जीरो, शून्य, ठीक है। टाइप्स ऑफ एग्रीमेंट्स होते हैं। अभी आप लोग सिर्फ वॉइड का मतलब पढ़ो कि जो माइनर का एग्रीमेंट होता है पार्टनरशिप एक्ट में वो फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग। अब देखो यहाँ पे एक वर्ड यूज करेगा जो मैंने अभी आपको बताया था, अब आपके बुक में लिखा होगा MINOR AGREEMENT Is void ab initio. आया समझ में इसका मतलब? इसको अब ऐसे लिखा है आपकी बुक में। तो जो माइनर का agreement from the very beginning is void. आप चाहे एग्रीमेंट करें माइनर के साथ या नहीं करें, जिस दिन आपने माइनर के साथ एग्रीमेंट किया, चाहे वो फर्म रजिस्टर्ड हो या अनरजिस्टर्ड हो, आपका एग्रीमेंट उसके साथ फ्रॉम द वेरी बिगनिंग क्या है? जीरो है, नल। वॉइड एब इनिशियो मतलब is null from the very beginning. आया समझ में? एब इनिशियो की मीनिंग बताई थी ना मैंने अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है।
Yes ma'am.
And Therefore, अब एक और, अ, लैंग्वेज बता रही हूं मैं, अनएनफोर्शिएबल वर्ड सुना है?
Yes ma'am.
अनएनफोर्शिएबल, अनएनफोर्शिएबल का मतलब होता है नॉट सपोर्टेड बाय लॉ, ठीक है। अनएनफोर्शिएबल का मतलब है नॉट सपोर्टेड बाय लॉ। देखो ब्रैकेट में क्या लिखा है मैंने, not supported by law. Not supported by law का मतलब लॉ उसको सपोर्ट नहीं करेगा, मतलब माइनर एग्रीमेंट। अब देखो बुक में कैसा लिखा, लिखा रहेगा लैंग्वेज में, अब बुक की लैंग्वेज समझने की कोशिश करते हैं। देखो minor agreement with firm is void ab initio and thus it is unenforceable. देखो बुक में ऐसा लिखा रहेगा, ये ऐसे लिखा ही है आप लोगों को, देखो and thus it is unenforceable. Unenforceable का मतलब है नॉट सपोर्टेड बाय लॉ, और वॉइड एब इनिशियो का मतलब होता है कि नल है। तो देखो minor agreement is void ab initio मतलब from the very beginning it is null and that is why it is not supported by law. Not supported by law का मतलब है not supported by Indian government. आया समझ में आप,
Yes ma'am.
है ना? Not supported by Indian government. तो इंडियन गवर्नमेंट नहीं लिखना है अपने को, अपने को सिर्फ एग्जाम में क्या लिखना है, not supported by law. Unenforceable का मतलब ये होता है। डाउट है कोई? समझ में आया यहाँ तक?
कोई डाउट?
No ma'am.
मैम ऐसे एग्जाम में मैम जैसे आपने बताया है कि हम इसको बुक के लैंग्वेज में लिखेंगे या जो आपने इसके मीनिंग्स बताए हैं जैसे from the very beginning, not supported by law, ऐसे वर्ड यूज करने हैं या सीधा हमको वॉइड एब इनिशियो और अनइनफोर्सेबल ये वर्ड यूज करना है?
हाँ। चॉइस है, चॉइस है, चॉइस है आपकी, ठीक है। जैसे सपोज अब आप लोग साइड हेडिंग देना minor agreement is void ab initio suppose, है ना, तो आप उसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे जो मैंने ये वाला लिखा है, आ रहा है समझ में, है ना?
Yes yes ma'am.
या आप डायरेक्ट, है ना, बीच बीच में ऐसे वर्ड्स यूज करना अच्छा लगता है, इंप्रेसिव रहेगा जो चेकर आपका चेक करेगा। जैसे अभी एक वर्ड बताया ना वॉइड एब इनिशियो, ऐसे मैं सिर्फ तीन या चार वर्ड्स ही बोलूंगी यूज करने के लिए, ज्यादा नहीं, जितने काम के हैं बस उतने। और इतना जैसे अपन मैं क्लास में करूंगी ना तो आपको याद हो जाएगा, तो आपको टेंशन नहीं रहेगा एग्जाम में कि क्या करना है कैसे। सॉरी, आया समझ में? तो और आपको इसको ऐसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है।
Yes ma'am. Yes ma'am.